इस न्यूज़ के प्रायोजक हैं अर्थ डायग्नोस्टिक्स, लोकला मंडल, मधुबन, उदयपुर।
आपने राजस्थान सरकार की मेगा आवास योजना के बारे में तो सुना ही होगा, क्योंकि यह सरकार की दूसरे नंबर की सबसे बड़ी आवासीय योजना है, जिसमें न्यूनतम दरों पर मध्यम वर्गीय लोगों को घर उपलब्ध कराए गए हैं। राजस्थान सरकार की दूसरी सबसे बड़ी आवासीय योजना होने के कारण इसका एक बड़ा सा फोटो विधानसभा में भी लगा है, क्योंकि सरकार को वाहवाही जो बटोरनी है। लेकिन तस्वीरों के पीछे की जो हकीकत है उसे न तो सरकार देखना चाहती है और न ही यहां के जिम्मेदार। बेड़वास में मेगा आवास योजना के करीब 1500 फ्लैट हैं, जिनमें 750 फ्लैट में लोग रहने भी लगे हैं और यहां की संपूर्ण जिम्मेदारी यूआईटी की है। लेकिन यहां के रहवासी मूलभूत सुविधाओं से भी वंचित हैं। देखिए हमारी खास रिपोर्ट।
यह है राजस्थान सरकार की दूसरी सबसे बड़ी मेगा आवास योजना। मध्यम वर्ग के लोगों को आशियाने उपलब्ध हो सके, इस उद्देश्य को लेकर न्यूनतम दरों पर राजस्थान सरकार ने फ्लैट्स मुहैया कराए हैं और इस योजना के बाद सरकार ने खूब वाहवाही भी बटोरी है। लेकिन यहाँ रहने वाले लोगों से एक बार आप भी बात करें, सारी हकीकत सामने आ जाएगी। यहाँ कुल 1500 फ्लैट्स हैं, जिनमें अब तक 750 फ्लैट्स में ही लोग रहते हैं, जो मूलभूत सुविधाओं से भी वंचित है। जो लोग शहर के बीच महंगे भूखंड नहीं ले सकते, उन्होंने अपनी जीवन भर की जमा पूंजी लगाकर यहाँ फ्लैट लिया है, लेकिन अभी से ही उन्हें अपनी नींवें कमजोर होती दिखाई दे रही हैं। बहुमंजिला इमारतों से सीवरेज का पानी तो लगातार आ रहा है, लेकिन निकासी चौक होने की वजह से नींवों में संध की शिकायत आने के साथ ही दरारें भी पड़ने लगी हैं। वहीं पूरे क्षेत्र में ना तो यूआईटी द्वारा बाउंड्री वॉल बनाकर दी गई है और ना ही पीने के पानी की उचित व्यवस्था है। क्षेत्र में बाउंड्री वॉल नहीं होने की वजह से आए दिन असामाजिक तत्वों का जमावड़ा भी लग जाता है और रात के अंधेरे में बाइक चोरी होने जैसी घटनाएं भी होती है। यूआईटी द्वारा इस योजना के बाहर एक पानी की टंकी बनाई गई है, वहीं एक बोरवेल भी खुदवाया है, लेकिन बोरवेल से पानी की टंकी में सप्लाई की व्यवस्था ही नहीं हो पाई, जिससे क्षेत्रवासियों को टैंकर डलवाने पड़ते हैं और पानी खरीद कर पीना पड़ रहा है।
मैं साल भर से यहीं रह रही हूँ और यहाँ बहुत सारी समस्याएं, हमने कितनी बार लिखित में ज्ञापन भी दिए हैं, लेकिन उस पर कोई कार्रवाई नहीं हुई है। अभी मैं पिछले मंडे को ही यूआईटी ऑफिस जाके आई हूँ, वहाँ बात करके आई हूँ, लेकिन अभी तक उस चीज़ का कोई समाधान नहीं हुआ है। बोला गया कि दो अगले ही दिन से ये काम पूरे हो जाएंगे, लेकिन अभी तक कुछ नहीं हुआ। जैसे आप देख सकते हो यहाँ पे खड्डा है, वहाँ शमशान की बाउंड्री की प्रॉब्लम है, बच्चे खेल नहीं सकते। ये सारे छोटे छोटे बच्चे डरते हैं, हम लोग खेलने नहीं जाने देते हैं। क्यों? क्योंकि अगर कोई खड्डे में गिर जाए, कोई भी चोट हो जाए तो अनहोनी होनी है। वो तो लाइट की प्रॉब्लम है, या इतना अंधेरा रहता है कि लाइट है ही नहीं यहाँ पे, और रात के समय चोरियाँ होती है, गमले तक चुरा ले गए। कल रात को पता चला कि किसी की बाइक चोरी हो गई है, पेट्रोल चोरी हो रहा है। मतलब इतने परेशान हो गए कि रोज़ हम लोग इस समस्या को हम आपस में ही उलझ पड़ते हैं इन बातों को लेकर।
और यह यही एलआईजी की प्रॉब्लम नहीं है, ईडब्ल्यू में भी प्रॉब्लम है, एमआईजी में भी प्रॉब्लम है, सब में ये समस्याएं आ रही है। और पानी में इतना फ्लोराइड है, पानी आ रहा है टाइम टू टाइम, हम वो नहीं बोल रहे हैं कि पानी नहीं आ रहा है, पानी में इतना फ्लोराइड है वो हमारे पीने योग्य नहीं है, उसके लिए हमें दस रुपये का कैंपर लाना पड़ता है और वो पानी हम लोग पीने के लिए काम में ले रहे हैं, है ना। तो ऐसी बहुत सारी समस्याएं हैं, आप और भी पूछ सकते हो।
जब से मैं यहाँ आई हूँ पानी की वो की वही समस्या है। पानी की सप्लाई टैंकरों से होती है, पाँच या छः दिन में होती है। और अभी हम लोग यूआईटी गए थे तो पता चला कि यूआईटी वालों ने यूँ बोला है कि हमने ट्यूबवेल खुदवाई है और पाइपलाइन डाल के आपके यहाँ सप्लाई करेंगे, लेकिन हमारे यहाँ कोई पाइपलाइन नहीं डली, नहीं कोई ट्यूबवेल से पानी आ रहा है। पीने का पानी भी हम लोग खरीदते हैं। दूसरी बात है ना, इतनी गंदगी के पूरे ब्लॉक में से जितने भी लोग होते हैं हमारे घर के सामने ही कचरा डाल के जाते हैं। कोई सफाई कर्मचारी भी यहाँ पे लगा हुआ नहीं है।
कौन सी योजना के अंतर्गत लिया हुआ है
ये? हम लोग मेगा आवास से प्रधानमंत्री आवास के अंतर्गत हमें मेगा आवास योजना में हमें प्रधानमंत्री के उसकी तरफ से मिला हुआ है ये। और उसी में हम लोगों ने इसको मकान को 2014 में अलॉटमेंट मतलब किया था, जो हमें 2014 में अलॉटमेंट हुआ। और अब हमारे पास इतनी असुविधा है, हम लोग इतने हमारे गरीब थे तब तो इस मेगा आवास में आके खड़े हुए छोटे मकानों में। ऊपर से हमें पानी की समस्या, सफाई की समस्या, बच्चे खेल नहीं सकते, चोरियाँ बहुत हो रही है, चोर घरों में घुस जाते हैं। वो जो बिनने वाली, कचरा बिनने वाली, वो तो हमारे घरों में ही घुस जाती है। मेरे यहाँ तो, तो घर से सामान भी उठाए।
मैं यहाँ पे करीब छः महीने से मेगा आवासीय योजना में रह रहा हूँ और यहाँ पे पानी की समस्या हमारे लिए इतनी बड़ी समस्या बन चुकी है, क्योंकि यहाँ पर गवर्नमेंट ने तीन तीन पानी की टंकियाँ ऑलरेडी निर्माण करवा रखा है और करीब यहाँ से 100 मीटर की दूरी तक, मतलब 100 मीटर के परिसर में तीन पानी की टंकियाँ होते हुए भी गवर्नमेंट की तरफ से टेंडर करके हर साल टेंडर कर करके करीब तकरीबन जो यहाँ पे साढ़े सात सौ परिवार रह रहे हैं और ढाई सौ लीटर पर डे के हिसाब से जो पानी मुहैया करा जा रहा है उससे पर ईयर करीब पैंतालीस लाख रुपए टेंडर के नाम से यूआईटी ठेकेदारों को दे तो रही है, लेकिन इस सौ डेढ़ सौ मीटर एरिया के अंदर पानी की पाइपलाइन नहीं बिछाई गई है अभी तक। ये नहीं समझ में आ रहा है कि तो इतना पैसा ठेकेदारों को दे के हम पानी की टैंकर से सप्लाई करवा रहे हैं, लेकिन घर के तक कनेक्शन करके और पानी की टंकियाँ होने के बावजूद क्यों नहीं पानी की सप्लाई गवर्नमेंट की तरफ से की जा रही है। और यह समस्या ऐसी है, चार हर दूसरे दिन पानी का टैंकर पाँच सौ लीटर पानी की व्यवस्था कराई गई है यूआईटी की तरफ से, लेकिन यहाँ के जो ठेकेदार हैं वो कभी पाँचवें दिन पानी लेकर आ रहे हैं, कभी छठे दिन पानी लेकर आ रहे हैं। कई बार हमें निजी तौर पर यहाँ पे टैंकर लेके पानी मंगवाना पड़ता है। पानी के कैंपर यहाँ से जिसके तो पास में है वो ठीक है, यहाँ करीब लोग दो सौ, दो सौ, तीन सौ, तीन सौ मीटर दूर से पैदल कैंपर ले लेके पैसे से पानी खरीद के अपने घर में पानी की व्यवस्था कर रहे हैं। साथ ही यहाँ पूरी आवासीय योजना के अंत में एक शमशान घाट बना हुआ है, जिसका पूरा रास्ता मतलब आम लोग और आम जन का भी रास्ता यहीं खुला हुआ है। इसमें जितनी भी राख वगैरह उड़ती है सब कुछ, क्योंकि यहाँ पे प्रॉपर कोई शेड वगैरह की व्यवस्था भी नहीं है और ना ही यहाँ पे बाउंड्री की कोई व्यवस्था की गई है, तो जितनी भी राख वगैरह उड़ के आती है वो भी यहाँ कॉलोनी की तरफ आती है। सीवरेज के जगह जगह गड्ढे हुए पड़े हैं, इसके मीडिया में भी किसी कई बार आ भी चुका है, लेकिन फिर भी प्रशासन इस पर अपनी आंखें नहीं खोल रहा है। और घटनाएँ तो यहाँ पे रोड पे आप बियर की बोतलें, शराब की बोतलें रात को अपना जो असामाजिक तत्व हैं वो तोड़ के जाते हैं। यहाँ की लड़कियाँ, औरतें देर रात बाहर नहीं निकल सकती। ऐसी बहुत सी समस्याएं हैं जिनको कई बार यहाँ की विकास समिति, संघर्ष समिति ने एक पेपर पे लिख के यूआईटी को ज्ञापन के तौर पे दी है। यहाँ पे बाहर जो सिक्योरिटी लगी हुई है वहाँ पे दी है, लेकिन अभी तक किसी भी तरह की कोई कार्रवाई यूआईटी की तरफ से, निगम की तरफ से, उदयपुर प्रशासन की तरफ से आज दिन तक नहीं की गई है, जिसमें पानी की समस्या, चोरी चकारी की समस्या, आए दिन गाड़ी से पेट्रोल निकालने की समस्या, गाड़ियाँ चोरी होने की समस्या, मतलब एक हास्यास्पद घटना है कि एक बार चोरी होती है, थाने में कंप्लेन होती है, फिर तीन दिन बाद फिर चोरी होती है, फिर कंप्लेन होती है और फिर चार दिन बाद फिर एक गाड़ी चोरी हो जाती है। तो नहीं रुकना कहीं ना कहीं ये चीज़ दर्शाता है कि प्रशासन अपनी आंखें मूंद के बैठा हुआ है, इस सोसाइटी की तरफ किसी का ध्यान नहीं है।
तो देखा आपने किस तरह से मेगा आवास योजना में अपना आशियाना लेने वाले लोग मूलभूत सुविधाओं से भी वंचित हैं और काफी परेशान हैं। क्षेत्रवासियों ने कई बार यूआईटी अधिकारियों से मुलाकात भी की, लेकिन अधिकारी क्षेत्रवासियों से पोजीशन लेने के बाद सुविधाएं उपलब्ध कराने की बात कर रहे हैं।
इस योजना में नल, लाइट, सड़क और नाली जैसी कई समस्याएं हैं जिसका निराकरण नहीं हो पा रहा। यूआईटी ने नालियां तो बना दी, लेकिन उससे पानी नहीं निकल पाता, क्योंकि यहाँ के इंजीनियर्स ने बिजली के लिए लगाए गए खंबे नालियों के बीच ही लगा दिए हैं। क्षेत्रवासियों ने बताया कि जिन नालियों से पानी होकर गुजरना है उसके बीच बिजली के पोल लगा दिए गए हैं और उन पर लाइट नहीं है। ऐसे में न तो नाली से पानी जा रहा है और न ही रोशनी मिल पा रही है। धन्य है वे इंजीनियर जिन्होंने इतना दिमाग लगाकर इस योजना में अपना योगदान दिया है। इतना ही नहीं, ऊंचे ऊंचे फ्लोर पर पानी पहुंचाने के लिए जो कनेक्शंस किए गए हैं उनमें भी एक पाइप से 16 कनेक्शन देकर खाना पूर्ति कर दी गई है। बाउंड्री वॉल की समस्या से जूझ रहे लोगों ने बताया कि क्षेत्र में सीवरेज की जो टैंक बनाए गए हैं उन पर आज तक ढक्कन की व्यवस्था भी यूआईटी नहीं कर पाई है और नियमों में यहाँ बना सीवरेज प्लांट 24 घंटे चलना है, लेकिन उसे भी 16 घंटे ही चलाया जाता है। यही नहीं, सीवरेज प्लांट से निकलने वाले पानी को एक नाली बनाकर आसपास के खेतों में छोड़ा जा रहा है, जिससे फसलें भी खराब हो रही है और क्षेत्रवासी बदबू से भी परेशान हो रहे हैं।
हमारे यहाँ ना गंदगी बहुत रहती है, कचरा वगैरह कोई लेने नहीं आता है और हमको दिक्कत होती है और कचरा भी बासने लग जाता है। कब तक हम सफाई करते रहेंगे? पानी की परेशानी है, लाइट की परेशानी है, रात को निकलने में डर लगता है, कैसे निकले हम लेडीज़ है, और चोरी अलग होती है। परेशानी तो बहुत सारी है ना, उन्होंने जो लिख के दिया है वो तो पूरी करके दे हमको।
मैं मेगा आवास सोसाइटी के अंदर रहवासी हूँ। मेरे को लगभग आठ महीने हो गए हैं यहाँ पे रहते हुए और यहाँ पे बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो एक साल से ऊपर रह रहे हैं यहाँ पे। और यहाँ पे इतनी समस्या है कि मैं आपको गिनाने जाऊँ तो शायद बहुत सारी दिक्कत हो जाएगी यहाँ पे। मेन चीज़ तो ये है कि यहाँ पे लाइट की सुविधा बहुत है। इन्होंने लाइट्स की व्यवस्था प्रॉपर करनी रखी, जिसकी वजह से अवांछनीय तत्व यहाँ पे आते जाते रहते हैं और कल ही जैसे यहाँ पे एक बाइक रात को चोरी हो गई है, उससे पहले भी बहुत सारी बाइक चोरी हुई है और पेट्रोल तो आए दिन यहाँ पे चोरी होता रहता है, उल्टे सीधे लोग यहाँ पे दारू पीते हैं। आपने कुछ एरियाज़ अभी देखा ही है जिसके माध्यम से आप अभी दिखाएंगे आप सभी को कि यहाँ पे कितनी असुविधाएं हैं। और हमारी जो यहाँ के घर की महिलाएं हैं वो भी रात को घर से आठ बजे बाद निकलने से डरती इसलिए because हो सकता है कभी उनके साथ में कुछ चेन स्नैचिंग की कोई घटना हो जाए या कभी कोई उनके साथ में चाकूबाजी की घटना हो जाए या कुछ भी हो सकता है। हमारे बच्चे हैं छोटे छोटे सबके, बट हमने यूआईटी वालों को बहुत बार चेताया कि प्लीज़ हम लोगों के लिए लाइट्स की व्यवस्था कर दी जाए, तो वो लोग ये बोलते हैं कि पहले आप सोसाइटी हैंडओवर ले लो हमारे से और उसके बाद में हम आपकी ये सब व्यवस्था करेंगे। तो ऐसे हमारे को अधिकारी लोग ऐसे जवाब देते हैं। हमने उनको बहुत बार लिखित में दिया है कि आप लोग प्लीज़ हमारे लिए कर दीजिए। हमने जनप्रतिनिधियों को भी इसमें इन्वॉल्व किया, उनको भी बोला कि प्लीज़ आप लोग भी इसमें कुछ कर दीजिए हम लोगों के लिए हेल्प। बट आए दिन बस हमारे को जैसा बोलते हैं हम देसी लैंग्वेज में कि लॉलीपॉप थमा देते हैं कि आप लो और बच्चों की तरह आप बस थोड़ी देर के लिए चुप हो जाओ, बस वही चीज़ हमारे साथ में चलती आ रही। इसलिए हमने आज उदयपुर न्यूज़ को हेल्प के लिए बुलाया है और आप लोग आए हैं, उसके लिए धन्यवाद। और भी बहुत सारी समस्या जैसे कि सीवरेज की बहुत समस्या है। सीवरेज की वजह से जो गंदा पानी है वो ब्लॉकेज की तरह हो रहा है, उसका प्लांट का शायद या तो I think काम सही से नहीं हो रहा है। अगर वो ड्रेनेज अगर सही से कर रहा होता तो शायद वो ब्लॉकेज वहाँ पे प्रॉपर तरीके से हो, नहीं, मतलब वो हो नहीं रहा था, वो साफ़ हो रहा होता। उसकी वजह से क्या हो रहा है, हमारे घर का घर के अंदर बहुत सारी सीलन हो रही है और सीलन होने की वजह से वहाँ पे तड़ पड़ रही है। यहाँ पे सिर्फ आप फेंसिंग करवा दीजिए, तो फेंसिंग करवाने से एक टेम्परेरी काम तो हो सकता है, जिसकी वजह से कि कोई इधर उधर आना जाना, जो गाड़ियाँ इधर से उधर जाती है, जो जानवर इधर से उधर आते हैं, वो थोड़ा बहुत कम हो जाए। बट वो भी नहीं सुनाई जा रही है, बस बोलते हैं कि स्टे लगा हुआ है, ऐसा है वैसा है। तो इन्होंने बोरिंग कैसे खुदवा दी, इसमें भी हमारे को थोड़ा डाउट है, कुछ तो गड़बड़ है कहीं ना कहीं। पानी की व्यवस्था।
मैं यहाँ एक वर्ष से रह रहा हूँ और जैसा कि अभी हमारे भाई ने बताया है, जो समस्या है वो वास्तविक समस्या है और यूआईटी द्वारा उनका कोई निराकरण नहीं किया जा रहा है और हम बार बार उनको अवगत करा रहे हैं इन समस्याओं से। और जैसा बताया कि चोरी आए दिन हो रही है और दो तीन बाइक भी चोरी हो चुकी है गत दो महीनों में, तो ये भी समस्या बढ़ती जा रही है। और जैसा बाउंड्री वाल का बारे में बताया तो ये भी भारी समस्या है कि दो तीन तरफ से रास्ते खुले हुए हैं, कहीं से कोई भी आ जा सकता है और सफाई की जो है उसके लिए कोई व्यवस्था नहीं है और गंदगी इतनी हो गई है कि अभी यहाँ आने वाले समय में ये बारिश का मौसम है और कुछ ज़्यादा तकलीफ होएगी। और रोड लाइटें है तो वो भी प्रॉपर नहीं लगी हुई है पूरी। और पीने के पानी की जो व्यवस्था है तो उसमें ये जो पानी दिया जा रहा है टैंकर द्वारा वो पीने योग्य नहीं है और फिर भी लोगों द्वारा ये साल भर से पिया जा रहा है और उनको तकलीफ़ आने वाले समय में होगी उसका।
यही है कि आप हमारी बात आगे पहुँचाएँ।
यहाँ पे फ्लैट नंबर नौ एल सेवन के नीचे एल नाइन के नीचे मेरी बाइक खड़ी हुई थी। रात को नौ बजे मैंने गाड़ी खड़ी करी थी और ग्यारह बजे लास्ट मैंने गाड़ी देखी थी। उसके बाद जब मैं सुबह उठा और मैंने देखा सुबह आठ आठ साढ़े आठ बजे तो गाड़ी नहीं थी। उसके बाद हमने थाने में कार दी तो उन्होंने बोला आप चौबीस घंटे बाद रिपोर्ट दर्ज कराओ क्योंकि चौबीस घंटे तक ऑनलाइन रिपोर्ट नहीं चढ़ती है। चौबीस घंटे बाद फिर हमने कार्रवाई के लिए बोला उनको तो उन्होंने बोला ठीक है कार्रवाई करेंगे, लेकिन अभी तक कुछ कार्रवाई हुई नहीं है। और उसके बाद यहाँ पर प्रॉपर नहीं, यहाँ पर लाइट है, सब है, गार्ड है, बट गार्ड सोते रहते हैं। अगर रात को आप तीन बजे दो बजे कोई भी आते हैं यहाँ पर लड़ाई दंगे कुछ भी होते हैं तो गार्ड के कोई लेना देना नहीं है। आप गार्ड को बोलोगे तो वो बोलेगा मैं नहीं था, और दूसरे को बोलोगे तो वो बोलेगा रात को वो था। मतलब यहाँ पे कोई, और यहाँ से ये एक अच्छा रास्ते हैं, यहाँ से बंद भी नहीं है ये, उस रीज़न से सीधा ये रास्ता वहाँ पे निकलता है चौराहे पे। सीसीटीवी है, सीसीटीवी में दिख रही है एक सिंगल आदमी बाइक लेके जा रहा है, रात को तीन बजे दस मिनट पर सीसीटीवी देखा है मैंने।
राजस्थान सरकार की दूसरे नंबर की सबसे बड़ी मेगा आवास योजना उदयपुर की झोली में आई। लोगों को लगा कि अब उनके सिर पर भी छत होगी, लेकिन उन्हें क्या पता था कि इस आवासीय योजना में सरकार के सारे दावे फेल हो जाएंगे। यूआईटी के अधिकारियों से भी क्षेत्रवासी बार-बार मिल रहे हैं, लेकिन इन्हें सिर्फ आश्वासन दिया जाता है। ऐसे में सवाल यह है कि जिस योजना के तहत सरकार ने खूब वाहवाही बटोरी है, उसके रहवासियों को आराम कब मिलेगा और कैसे मिलेगा? क्या अधिकारी क्षेत्रवासियों की समस्या का निराकरण कर पाएंगे या स्थिति यूं ही कागजों में अच्छी बनी रहेगी और लोग परेशान होते रहेंगे? जय हिंद, जय भारत।